हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों आपको पता है हम ऑल्टरनेट डेज पर पेट का एक बहुत ज़बरदस्त सेट आपके साथ में सॉल्व करते हैं, हम लोग मिलकर सॉल्व करते हैं, जिसमें पेट के जीएस के जो 50 क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। साथ में जहाँ पे एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होती है वहाँ पर एक्सप्लेनेशन भी हम लोग देते हैं। ठीक है, आज आपका हिंदी दिवस है, आज 14 सितंबर है, तो आपको हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं आज हिंदी दिवस के इस शुभ अवसर पर आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं, शुभेच्छा करता हूं। आपका दिन, आपका जीवन मंगलमय हो। आपको एक बार एक, एक चीज़ की जानकारी और मैं दे देना चाहता हूं, ठीक है, आप लोग ध्यान से मेरी बात सुनिएगा दोस्तों। दोस्तों आज मित्रों बोलते हैं, ठीक है, आज मित्रों बोलते हैं कि आपका जो पेट है ना, जो पेट का जो आपका जीएस है यहाँ पे चल रहा है, ये पेट जीएस ये ऑल्टरनेट डेज पर चल रहा है, ठीक है। ये जैसे मानो आपका सोमवार में हुआ, ठीक है, उसके बाद आपको मानो किसमें हुआ, ये बुध में हुआ, और उसके बाद ये आपका शुक्र में हुआ, ठीक है, शुक्र में हुआ। तो इस तरह से ये तीन सेट आपके हफ्ते में, एक हफ्ते में हो रहे हैं। तो बीच के जो दिन बचे हैं, यहाँ पे मंगल बचा है, गुरु बचा है और अंत में आपका शनि बचा है। तो इन दिनों में हम लोग क्या काम करेंगे, जैसे आज ये पेट का हो रहा है तो कल आपका एक कॉमन जीएस का होगा, ठीक है, टॉपिक वाइज जीएस में आ, हम उसमें उठा उठा के उसको पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी करेंगे, उनके क्वेश्चंस भी करेंगे। तो कल आप उस चीज़ के लिए तैयार रहना। साथ में एक हिंदी की क्लास आपके लिए टॉपिक वाइज आज से शुरू करेंगे। अभी पहले ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उसके बाद वो वीडियो करेंगे, जल्दी ही लाइव भी करने का प्रयास करेंगे। तो हिंदी भी आपका शुरू होगा। कौन कौन से एग्जाम के लिए, आप पेट के लिए तो पढ़ ही सकते हैं, पर इम्पोर्टेंट जो है मतलब वो ऑल एग्जाम्स के लिए है। उसमें वीडियो हो, चाहे आपका कांस्टेबल हो या आपका कोई भी एग्जाम हो टीचिंग वगैरह का, आपको बहुत ज़्यादा लाभ उसमें होगा निश्चित रूप से। तो ये रूटीन आप रख लीजिए। ये दो क्लास आपकी निरंतर चलेंगी, ये ऑल्टरनेट डेज पर चलेगी, एक दिन पेट का सेट और एक दिन आपका जीएस वाला। तो इस तरह से आपको काम करते रहना है। तो बिना देरी किए चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर करें के लिए, और आपको यदि अच्छा लगता है तो अच्छा ही बताइए, और आपको यदि कमी लगती है या आपको लगता है कि मैं कहीं पर कमी छोड़ रहा हूँ तो आप उसको भी कमेंट में ज़रूर बताइए, क्योंकि आप सबका भला हो, आप लोग नौकरी से लग जाएं, आप लोग नौकरी पे चले जाएं, यही बहुत बड़ा उद्देश्य RAM JI का। तो पहला प्रश्न है हमारा पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व यानी कि पाँच सौ तिरसठ बीसी में महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? आपको पता है कि पेट में, हिस्ट्री में ये भी एक टॉपिक है आपका बौद्ध धर्म। कौन सा? बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म से भी आपके प्रश्न आ जाने स्वाभाविक हैं। तो बौद्ध धर्म का नाम लेते हैं तो गौतम बुद्ध यानी महात्मा बुद्ध का नाम याद आता है। और यदि आप आ, बौद्ध धर्म पढ़ेंगे तो उसमें बुद्ध, महात्मा बुद्ध के जीवन काल की बात सबसे पहले आती है। तो पाँच ईसा पूर्व महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जन्म आपका हुआ था लुम्बिनी में, जो कि आज वर्तमान में कहाँ पर है दोस्तों? आज वर्तमान में नेपाल में है। नेपाल में तराई क्षेत्र है है ना, जहाँ मतलब पढ़ा पहाड़ियों की शुरुआत होती है, मतलब एक तराई क्षेत्र होता है, पहाड़ियों के निचला भाग होता है, उसको कहते हैं तराई क्षेत्र। तो तराई क्षेत्र में लुम्बिनी में, लुम्बिनी एक स्थान है नेपाल में, वहां पे क्या हुआ था, आपके महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। उसके बाद 80 वर्ष की आयु पूर्ण करने के बाद, है ना, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, है ना, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इन्होंने कुशीनगर में क्या हुआ, निर्वाण प्राप्त किया, यानी महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई कब, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। तो ये आपको पॉइंट याद रखना, मृत्यु कब है, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, और जन्म कब है, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। जन्म है लुम्बिनी में और मृत्यु है आपकी कुशीनगर में, है ना, कुशीनारा भी कह देते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, सिराज हिंद के नाम से विख्यात जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? आपको पता है जौनपुर एक शहर है और जौनपुर नगर को सिराज हिंद भी कहा जाता है। तो इसकी स्थापना करने वाला व्यक्ति कौन था? तो इसकी स्थापना करने वाला व्यक्ति था आपका फिरोज शाह तुगलक, है ना, फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक का एक भाई था, जौना खां भी कहते थे उसको, जौना खां भी कहते थे, या उसका अन्य नाम जूना खां भी है। क्या है? जूना खां भी है। तो ये जूना खां जौना खां है, इसकी याद में क्या किया था, ये जौनपुर नामक शहर फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था। फिरोज शाह तुगलक ने दो तीन और महत्वपूर्ण शहर बसाए। एक तो आपका फतेहपुर है ना, एक तो फतेहपुर है, एक आपका हरियाणा में एक शहर है हिसार, है ना, और हरियाणा में एक शहर है फतेहाबाद, ठीक है, फतेहाबाद। तो ये तीन प्रमुख शहर किसने बसाए हैं? ये आपके फिरोज शाह तुगलक ने ही बसाए हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वशासन या स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? देखो, स्थानीय स्वशासन की बात यदि हो रही है तो स्थानीय स्वशासन का मतलब है अपने द्वारा शासन, और स्थानीय स्वशासन को यदि एक एक शब्द में परिभाषित करना हो तो इसका अर्थ है पंचायत। क्या? पंचायती राज। स्वायत्त शासन का मतलब क्या है? पंचायती राज है। वैसे तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 40 में पंचायती राज का जिक्र है, परंतु उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे में क्या हुआ, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया। मैंने ये भी बताया कि संवैधानिक दर्जा देने से पहले 2 अक्टूबर, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव में, कहां पे? बगधरी गांव में, बगदरी गांव में प्रथम बार पंचायती राज को इम्प्लीमेंट किया गया था। उसके ठीक 9 दिन बाद 11 तारीख को, 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में ही आपके आंध्र प्रदेश में ये पंचायती राज लागू किया गया। परंतु यदि बात की जाए कि भारत में स्वशासन का जनक किनको माना जाता है, तो ये माना जाता है आपके लॉर्ड रिपन को। क्या? लॉर्ड रिपन को इनका जनक माना जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भारतीय मुगल चित्रों का उद्गम हुआ? है ना, भारतीय मुगल चित्रों का उद्गम क्या है? क्या नहीं, भारतीय मतलब जो मुगल चित्रकला थी इसका उद्गम, मुगल चित्रकला थी इसका उद्गम कब, किसके समय माना जाता है? तो हुमायूं ने क्या किया था, हुमायूं ने अफगान से चित्रकारों को बुलाया था और उसके बाद बढ़ते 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 जब मतलब मुगल चित्रकला बढ़ने लगी तो अपने चरमोत्कर्ष पे कब पहुंची? जहांगीर के समय में, चरमोत्कर्ष पर, मतलब कि अपने चरम पर थी बिल्कुल। ठीक है, और शुरुआत कब हुई थी? हुमायूं के समय, तो हुमायूं यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, सबसे पहले भारत आने वाला यूरोपीय व्यापारी कौन था? तो आपको पता है कि जो आपका यूरोप है, तो यूरोप क्या करता था पहले धरती के रास्ते से कहाँ आता था? भारत आता था और इंडोनेशिया वगैरह आपका जाते थे लोग। पर क्या हुआ कि यहाँ पर कुछ कारण बने, ठीक है, तुर्की ने युद्ध जीत लिया, ऐसा वैसा, मतलब वो हिस्ट्री में आपको बताएंगे या आपको पता भी होगा कि ये रास्ते ब्लॉक हो गए, स्थलीय रास्ते ब्लॉक हो गए। तो यहाँ पर आपका क्या है, जैसे यहाँ पर आपका अफ्रीका ये बना हुआ है, तो अब समुद्री मार्गों की खोज करनी थी, तो यहाँ पर एक व्यक्ति पहले चला, स्पेन का व्यक्ति चला कोलंबस। तो कोलंबस इस तरह चला, परंतु हवा भटक गया, हवाओं की वजह से रास्ता भटक गया, तो वो व्यक्ति अमेरिका जा पहुंचा, अमेरिका की उसने खोज कर ली। उसके बाद पुर्तगाल से एक व्यक्ति चला जो केप ऑफ गुड होप होते हुए, अफ्रीका में एक जगह है केप ऑफ गुड होप, तो यहाँ से होते हुए ये व्यक्ति कहाँ पहुंचा, इसका नाम था आपका वास्को डी गामा, जो एक पुर्तगाली व्यक्ति था, और ये यहाँ पर पहुंचा कालीकट में। कालीकट के राजा उस समय कौन थे? जमोरिन। कौन थे दोस्तों? जमोरिन नाम के एक राजा थे। इन्होंने इस व्यक्ति का, जिसका नाम वास्को डी गामा था, जो सन चौदह सौ अट्ठानवे में भारत पहुंचा, ये व्यक्ति कौन था आपका? पुर्तगाली। बात समझ में आई होगी। तो हिस्ट्री के पांच प्रश्न ही हो गए। अब है हमारे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के पांच प्रश्न। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के आपके पांच प्रश्न। पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता का नवग्रहित तिरंगा, है ना, के स्वतंत्रता के बाद नवग्रहित यानी कि नया ग्रहण किया हुआ तिरंगा, ठीक है, पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में फहराया गया था? देखो, यदि स्वतंत्रता की बात आती है या पूर्ण स्वराज की बात आती है तो आपका उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन, कौन सा? लाहौर अधिवेशन, ये बहुत मतलब स्मरण में आता है, क्योंकि यहीं पे रावी नदी के तट पर क्या हुआ था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्र भारत की और स्वराज की बात की थी। और इसी अधिवेशन के दौरान जब पूर्ण स्वराज की बात की गई तो भारत का नवग्रहित तिरंगा फहराया गया। ये कौन सा था? लाहौर अधिवेशन सन उन्नीस सौ उनतीस। अगला प्रश्न है हमारा, भगत सिंह निम्नलिखित में से किसके नेता थे? भगत सिंह निम्नलिखित में किसके नेता थे? तो भगत सिंह जो नेता थे वो थे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। ठीक है, पहले क्या था, ये केवल इतना था, ये यहाँ पर सोशलिस्ट नहीं लिखा हुआ था, पहले केवल था H R A, Hindustan Republic Association, केवल केवल इतना था। उसके बाद बाद में संशोधन करके क्या किया गया, बाद में संशोधन करके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बनाया गया। इसी के नेता थे आपके चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद, ठीक है, इसी के भगत सिंह इत्यादि और भी सभी महत्वपूर्ण क्रांतिकारी इसी से संबंधित थे। ठीक है, आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न है गांधी इरविन समझौता। तो गांधी इरविन समझौता जो हुआ था वो 1931 में हुआ था। कब हुआ था? 1931 में यह आपका किया गया था। आपसे डेट भी पूछ सकता है तो आप बता देंगे 5 मार्च 1931। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न है रॉलेट एक्ट पारित कर होने के समय, है ना, रॉलेट एक्ट आपको पता था काला कानून था, है ना, 1919 में आया था। इसी के विरोध में क्या हो रहा था, जो जलियांवाला बाग था, जो जलियांवाला बाग था, जलियांवाला बाग था वो जो अमृतसर में था, वहां पर इसी एक्ट के विरोध में क्या हो रहा था, आपका प्रदर्शन हो रहा था। वहीं पर जनरल डायर ने आदेश देकर के बहुत सारे निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवाई और भयंकर नरसंहार हुआ। तो उस समय पूछा जा रहा है कि रोलेट एक्ट पारित होने के समय भारत का वायसराय कौन था, तो उस समय था आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड। आपने पढ़ा होगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, मॉन्टेग्यू, मॉन्टेग्यू है ना, चेम्सफोर्ड, चेम्सफोर्ड सुधार, है ना, इसी के द्वारा ये 1919 में था, है ना, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार 1919, इसी के द्वारा भारत में पहली बार महिलाओं को क्या मिला था, महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ था इसी के द्वारा, ये आपको ध्यान रखना। तो उस समय कौन था आपका, लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत का वायसराय था। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रचार प्रसार किसने किया था? तो भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रचार कर, प्रसार करने वाला व्यक्ति कौन था? एनी बेसेंट था। देखो थियोसोफिकल सोसाइटी की अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी 1875 में न्यूयॉर्क में। कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। ठीक है, न्यूयॉर्क कहाँ पे आपका? यूएसए में। ठीक है, और स्थापना करने वाला व्यक्ति कौन था? एक तो थी मैडम ब्लावत्स्की, है ना, मैडम ब्लावत्स्की, है ना। और एक थे colonel Olcott, colonel Olcott, colonel Olcott, ये दो व्यक्ति थे, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। परंतु भारत में जब थियोसोफिकल सोसाइटी आई तो वह समय था आपका 1882 का। कब का? 1882 का। तब एनी बेसेंट भारत आई और इन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी की भारत में स्थापना करके प्रचार प्रसार। अब बात आती है आपकी भूगोल की, ठीक है, भूगोल के प्रश्न आ जाते हैं। भूगोल के प्रश्नों में सबसे पहला देखो, अपना क्लास में क्या रहता है, सीधी बात, नो बकवास, ठीक है, ये चीजें रहती हैं। और शिक्षक को मेरे हिसाब से थोड़ा इसी तरह से सोचना भी चाहिए, इसी तरह से होना भी चाहिए। काफ़ी सारे बच्चे आ, ये बोल रहे थे कल आ, जो वीडियो बनाई थी उसमें कि आ, जो मैथ्स के एक धांसू सर हैं, सब लोग जानते हैं उनको, और मतलब उनका स्टाइल है वो, मतलब ऐसे जय महाकाल जय महाकाल बोल के पढ़ाते हैं, तो सबका स्टाइल अपना रहता है। तो वो मतलब एक वीडियो बनाए थे, मैंने भी उसके एक दो क्लिप्स देखे, पूरी वीडियो तो नहीं देखी मैंने उसकी, उसके एक दो क्लिप्स देखे क्योंकि लोगों ने काट काट के डाल रखा है। उसमें बहुत ज़्यादा वो मतलब परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा वो व्यग्र हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा वो दिक्कत में हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि भाई मेरे ऊपर बहुत मोटा कर्जा हो गया है, बहुत मतलब पैसों की समस्या आ गई है, और वो मतलब कह रहे हैं कि आ, हमारा कोर्स खरीदिए आप, बोल रहे हैं चार सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है, अगर मान लिया दस हज़ार बच्चे भी इसको खरीद लेंगे, टेन के बच्चे खरीद लेंगे, तो हमारा जो है वह कर्ज उतर जाएगा। देखो भाई आ, सब लोग इस पे अपने अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं, बड़े अच्छे बड़े बड़े एजुकेटर जो हैं, सामान्य एजुकेटर जो हैं, जो मध्यस्थ हैं, किसी भी तरह के एजुकेटर हैं, जो शिक्षक हैं, वो अपना विचार इस पर रख रहे हैं, ठीक है। अब देखो मैं तो इस पर बिल्कुल आ, क्या ही बोलूँ, क्योंकि वास्तविक स्थिति जिसके साथ होती है उसी को पता लगता है। कुछ लोग, कुछ टीचर मजाक भी उड़ा रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे टीचर मजाक भी उड़ा रहे हैं इस चीज़ का। तो मेरे हिसाब से एक जो व्यक्ति हैं, एक जो शिक्षक है, उसको बहुत संदिग्ध हो, मतलब संदिग्ध तो नहीं, उसको बहुत संवेदनशील होना चाहिए। आज हिंदी <laughs> दिवस है तो कुछ का कुछ मुँह से कई बार निकल जाता है, पढ़ाते हुए दिमाग भी गर्म हो जाता है पूरा। तो यदि एक शिक्षक हैं तो शिक्षक क्या काम करते हैं आपके, बहुत संवेदनशील शिक्षक को होना चाहिए। और सबसे बढ़िया अगर मुझे इस पे किसी शिक्षक का वक्तव्य लगा तो वो है मैथ्स के जो मतलब बहुत जाने माने नाम है, अभिनय सर। अभिनय सर ने बहुत मतलब वयस्कतापूर्ण जवाब दिया है, मैच्योरिटी से भरा हुआ जवाब दिया है कि आपकी चलो प्रॉब्लम्स हैं वो हो सकती हैं, निजी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं हर आदमी को, परंतु एक टीचर को पढ़ाने पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा मुझे भी मतलब एक दो सहयोगी संगी हैं कि भाई तेरे को एकदम से वायरल होना है, आ, तो तुम क्या करो, तुम कुछ क्लास में खलबली मचाओ, कुछ मतलब तफरी करो क्लास में और क्लास में ऊटपटांग एक्टिंग करो, ये करो। मैं कहा भाई देखो <laughs> चैनल चलने को छः महीने में चले, साल भर में चले या डेढ़ साल लग जाए, धीरे धीरे जो चीज़ होती है वही स्थिर होती है। ये बात बिल्कुल निश्चित है कि धीरे धीरे जो चीज़ बनती है वो निश्चित होती है। और इस बात में मैं समर्थन करता हूँ मतलब उनका, अभिनय सर का, जो बात बोलते हैं कि एक शिक्षक को वायरल होने से ज़्यादा शिक्षा के दान पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, शिक्षा की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अब धांसू सर की क्या प्रॉब्लम है देखो मेरे को पता नहीं है, और सच बताऊं तो मैं तो सक्षम भी नहीं हूं कि उनकी कोई मदद कर पाऊँ, ये बात भी स्पष्ट है। परंतु एक टीचर को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। बाकी प्रॉब्लम्स आती जाती रहती हैं, धीरे धीरे सब लोग कर ही रहे हैं, बच्चे भी कर ही रहे हैं। जो सहयोग करना चाहते हैं वो ज़रूर सहयोग करें भाई, ठीक है। कुछ लोग टीचर हैं उन्होंने काफ़ी बोला भी है कि हम मदद करेंगे, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। बाकी जो टीचर मजाक उड़ा रहे हैं तो इस तरह से मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। और बाकी जो धांसू सर है उनका नाम तो मुझे पता नहीं है, पर यदि वो भी इस बात को सुन रहे हैं तो जो लोग आज उन्हें इस तरह से मजाक उड़ा रहे हैं, ऐसा मौका उनको भविष्य में बच्चों को या अन्य जो शिक्षक हैं जो मजाक उड़ा रहे हैं उन, ठीक है, क्योंकि समस्याएं सबके साथ में रहती हैं, हमारे साथ भी हैं, सभी के साथ रहती हैं। बस आप बच्चों को भविष्य को बनाने के लिए आप अच्छा काम कीजिए और अच्छे से पढ़ाते रहिए, यही शुभकामनाएं हैं। चलिए हम आगे अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये है हमारा, अधिकांश मौसमी गतिविधियां क्षोभमंडल में घटित होती हैं। देखो क्या होता है कि जो हमारा वायुमंडल होता है उसमें बहुत सारी आपकी परतें हैं, तो सबसे जो नीचे की परत है, जैसे आप ये मानो भूमंडल है, भूमंडल से ऊपर यहाँ तक उठेंगे तो जो सबसे नीचे की परत है, ये वाला जो हिस्सा है, इसको क्या कहते हैं, क्षोभमंडल कहते हैं। क्षोभमंडल ना, क्षोभमंडल कहा जाता है। इसी में क्या रहता है, सभी मौसमी गतिविधियां होती हैं, बारिश, आंधी, तूफान, ओला, बिजली चमकना, सब इसी में रहता है। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि क्षोभमंडल में घटित होती है जिसका तापमान क्या होता है कि ऊंचाई के साथ बढ़ता है, बिल्कुल गलत। आपने एक चीज सुनी होगी कि जैसे जैसे हम धरती को छोड़कर ऊपर उठते चले जाते हैं, ऊपर उठते चले जाते हैं, तो क्या होता है आपका, आपका क्या होता है कि तापमान जो होता है वो एक स, एक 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 सीमा तक जाकर मतलब गिरता है, उसके बाद वो धीरे धीरे बढ़ता है, फिर गिरता है इस तरह जाकर। परंतु यदि क्षोभ मंडल की बात करें तो जैसे जैसे हम ऊंचाई बढ़ेंगे, लगभग लगभग हम 160 165 मीटर की ऊंचाई तक बढ़ेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, लगभग लगभग एक डिग्री सेल्सियस तापमान गिर जाता है। तो ऊंचाई के साथ में घटता है। लगभग लगभग 160-65 की मीटर की ऊंचाई पे जाने पर क्या होता है, एक सेंटीग्रेड तापमान गिर जाता है। और यदि एक किलोमीटर की हम बात करें, कितनी, एक किलोमीटर की बात करें तो औसतन छः से साढ़े छः डिग्री सेल्सियस तापमान गिर जाता है क्षोभ मंडल में हम जब ऊपर की तरफ बढ़ते हैं। बात आपको समझ में आई होगी। अगला प्रश्न है हमारा, है ना, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखो एक तरफ यहाँ पे शहरों के नाम है, बर्लिन है, लंदन है, वियना है, न्यूयॉर्क है, ठीक है, और सामने उनके किनारे बहने वाली नदी या जिन नदियों के किनारे ये शहर स्थित हैं, तो यहाँ पर लंदन है, टेम्स बिल्कुल सही है, थेम्स कहते हैं, वियना वोल्गा बिल्कुल सही है, न्यूयॉर्क हडसन बिल्कुल सही है, जबकि जो बर्लिन है यहाँ पे राइन लिखा हुआ है, राइन नहीं है, बर्लिन स्प्री नदी के किनारे है। किस नदी के किनारे है आपका? स्प्री नदी के किनारे है। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना। अगला प्रश्न है हमारा, विश्व की सबसे बड़ी जहाजी नहर कौन सी है? तो ये आपको कहने की जरूरत नहीं है, विश्व की सबसे बड़ी जहाजी नहर है आपकी मिस्र की स्वेज नहर। कौन सी है आपकी? मिस्र की स्वेज नहर है, जो सन अठारह सौ अट्ठावन में बननी शुरू हुई थी, है ना, ये आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है हमारा, शब्द काला सोना यानी कि ब्लैक गोल्ड, ब्लैक गोल्ड किसको बोला जाता है? ब्लैक गोल्ड आपके पेट्रोलियम को बोला जाता है, क्योंकि पेट्रोलियम ही सोने के बाद बहुत महंगी चीज़ है, उसी से सारे काम बनते हैं। पेट्रोलियम का जब परिमार्जन होता है, शोधन होता है, तो इसी से आपका पेट्रोल बनता है, इसी से आपका डीजल बनता है, इसी से केरोसिन, आपका नेचुरल गैस वगैरह सब इसी से तैयार होता है, तो सब ये काम चलता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न है, त्रिपुरा अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में घिरा हुआ है। तो यदि आप त्रिपुरा को देखेंगे तो त्रिपुरा जो तीन तरफ से घिरा हुआ है वो किस देश से घिरा हुआ है? वो आपके बांग्लादेश से घिरा हुआ है। मैं अगली बार मैप लेके आऊंगा तो मैप में आपको चीजें अच्छे से दिखाऊंगा। अगला देखो, यहाँ पे हमारा भारतीय अर्थव्यवस्था है ना, इंडियन इकोनॉमी के प्रश्न हमारे शुरू हो गए। तो इंडियन इकोनॉमी में क्या है, यहाँ पे पहला प्रश्न लिखा है कि वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में आरंभ की गई मिड डे मील योजना, है ना। मिड डे मील योजना होती है कि जो बच्चे होते हैं एक से लेकर कक्षा आठ तक के, उनको जो स्कूलों में पढ़ते हैं, सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं, उन स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को क्या दिया जाता है? भोजन दिया जाता है, मध्याह्न भोजन दिया जाता है, ठीक है। ये योजना सन उन्नीस सौ पचानवे में शुरू हुई थी। तो ये योजना जो है, इसके ये मतलब किसके द्वारा प्रबंध एवं वित्तीय व्यवस्था की जाती है, मतलब इसको मैनेज कौन करता है, कौन सा मंत्रालय इसको मैनेज करता है, और रुपए पैसे यानी वित्तीय प्रबंधन, वित्तीय व्यवस्था कौन करता है? तो आपको सीधे याद रखना है, जो ह्यूमन डेवलपमेंट आपका जो है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट आपका मिनिस्ट्री है, उसको करता है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ठीक है। इसके द्वारा यह कार्य किया जाता है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। अगला है हमारा कि प्रभावपूर्ण मांग का रोजगार सिद्धांत दिया है, ठीक है। ये मतलब ये बहुत ज्यादा आपके क्वेश्चन है, संभवतः ये आपको देखने को मिल भी सकते हैं, नहीं भी, परंतु मैं इस सिद्धांतों वाले प्रश्न आपको करा रहा हूं। तो यदि प्रभावपूर्ण मांग का रोजगार सिद्धांत पूछा जाए तो सीधे आपको बता देना है कि भाई ये कीन्स ने दिया था। किसने? कीन्स ने दिया था। अगला है हमारा, मुद्रा बाजार किसके लिए होता है, है ना। मुद्रा बाजार किसके लिए होता है? तो मुद्रा बाजार जो होता है वह अल्पकालिक कोष के लिए होता है, यानी कि आप इसमें जो भी अपनी वित्तीय संपत्ति लगाएंगे, है ना, ये अल्प क्या है, मुद्रा बाजार है, जो वित्तीय आप इसमें क्या करेंगे, अपनी संपत्ति लगाएंगे, वित्तीय आपकी संपत्ति इसमें लगाएंगे, आप रखेंगे इस बाजार में वित्तीय संपत्ति रखेंगे, तो ये क्या होती है, एक साल की मैक्सिमम लिमिट होती है, एक साल की मैक्सिमम लिमिट होती है उस संपत्ति की मैच्योरिटी की या उस पॉलिसी की मैच्योरिटी की। आपको पता है पॉलिसी मैच्योर हो जाती है, मैच्योर होने के बाद ही चीजें चलती हैं। तो मुद्रा बाजार किसके लिए होता है, अल्पकालिक यानी कम समय के लिए होता है। और जो पूंजी बाजार होता है, ये आपको ध्यान रखना है, जो पूंजी बाजार होता है ये क्या होता है आपका दीर्घकालिक कोष होता है, इसमें एक साल से ऊपर की ही अवधि के लिए चीजें रहती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, मूल लेखांकन समीकरण क्या है? तो मूल लेखांकन समीकरण में है संपत्ति बराबर देयता प्लस इक्विटी। ये आपको याद रख लेना है बट डायरेक्टली, संपत्ति बराबर देयता प्लस इक्विटी, ये मूल लेखांकन आपका समीकरण है। अगला प्रश्न है हमारा, स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा विमुद्रीकरण कब किया गया? तो मुद्रा विमुद्रीकरण कहते हैं डीमोनेटाइजेशन। डीमोनेटाइजेशन कब किया गया? तो पहली बार डिमोनेटाइजेशन इंडिपेंडेंट इंडिया में 1978 में किया गया था। कब किया गया था? 1978 में किया गया था। और लास्ट टाइम अभी हाल फिलहाल कब हुआ था, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में जरूर देंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, अब संविधान की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं। संविधान की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं। <clears throat> यहाँ पर क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, जो आपके मौलिक अधिकार हैं, मौलिक अधिकारों में आपका सबसे इंपॉर्टेंट मौलिक अधिकार वाला जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 32, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। आपके मौलिक अधिकारों का यदि कोई व्यक्ति हनन कर रहा है तो उसमें आप शरण में जा सकते हैं, कोर्ट की अनुच्छेद 32 का प्रयोग करते हुए डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट आप जा सकते हैं और अपने मौलिक अधिकारों के हनन की आ, सूचना कोर्ट को दे सकते हैं। वहां पे आपके मौलिक अधिकारों का संरक्षक जो है वो कोर्ट बनेगा और आपको आपके मौलिक अधिकार दिलाएगा, जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं उनको आपको दिलाएगा। ठीक है, अब ऐसे जो मामले होते हैं इन इनमें जो आ, आपके मौलिक अधिकारों वाले मामले होते हैं, इसमें पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है। ठीक है, पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है, जिसमें आपका यहाँ पर देखो ये है प्रतिषेध लेख है, परमादेश है, ठीक है, आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण है, अधिकार परीक्षा है, तो ये सब है आपका। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद के तहत व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्चतम न्यायालय निम्नलिखित में से किस रिट को जारी करता है? यानी कि यदि किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत स्वतंत्रता छिन गई है, है ना, व्यक्तिगत स्वतंत्रता यानी कि उसको बंद कर लिया है, यानी कि उसको बंदी बना लिया है, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट क्या रिट जारी करता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, यानी बंदी को प्रत्यक्ष करो, ये आदेश दिया जाता है। क्या? कि बंदी को प्रत्यक्ष करो, उसको छोड़ो, उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता का जो हनन कर रहे हो वो छोड़ो आप लोग, है ना।
ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? तो ये हो जाएगा आपका आर्टिकल 244। आर्टिकल 244 बात क्या करता है? अनुसूचित जो अनुसूचित जाति और जनजाति के क्षेत्र हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित है। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? देखो एक आर्टिकल है आपका 75। आर्टिकल 75 आपका क्या कहता है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए क्या होगा, एक मंत्री परिषद होगी, ठीक है, एक मंत्री परिषद होगी और उस मंत्री परिषद का जो प्रधान होगा वह प्रधानमंत्री होगा। तो अगर बात की जाए कि भाई प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद की बात कहाँ की जा रही है, तो अनुच्छेद 75 में की जा रही है। परंतु जब प्रधानमंत्री की नियुक्ति की बात की जाएगी तो आपको सीधे बोल देना होगा क्या, अनुच्छेद पिछहत्तर एक, यानी कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं, राष्ट्र राष्ट्रपति करते हैं और प्रधानमंत्री की सिफारिश पर ही राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं, मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, लोकसभा में सामान्य सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की सूचना अवधि क्या है? देखो देख क्या होता है, लोकसभा में एक तो मंत्री होते हैं, ठीक है, मंत्री बैठे हैं और सामान्य सदस्य बैठे हैं, और भी सदस्य होते हैं जो मंत्री नहीं होते हैं, ये बात रहती है आपकी। तो मंत्री यदि कोई विधेयक पेश करता है, मंत्री क्या करता है, यदि कोई विधेयक पेश करता है तो इसको सरकारी विधेयक कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सरकारी। और यदि कोई और विधेयक पेश करता है तो इसको क्या कहते हैं? प्राइवेट, प्राइवेट विधेयक कहते हैं, प्राइवेट विधेयक कहते हैं। तो ऐसे में जब कोई सदस्य, सामान्य सदस्य अपना विधेयक लोकसभा में पेश करना चाहता है तो उसको एक माह पूर्व क्या करना पड़ता है, उसको एक महीने पहले सूचना देनी पड़ती है कि मैं विधेयक लेके आने वाला हूं। और यदि यही मामला किसी मंत्री के मामले में हो, कोई विधेयक लाना चाहता हो, तो उसको सात दिन पहले सूचना देनी पड़ती है। ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण में बात करता है? तो दो आर्टिकल हैं, एक आर्टिकल 29 है, एक आर्टिकल 30 है, जो क्या कहते हैं, संस्कृति, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। 29 बात करता है अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की, और अनुच्छेद 30 बात करता है कि अल्पसंख्यक जो हैं, आपके जो अल्पसंख्यक हैं, माइनॉरिटीज हैं, वो अपनी शैक्षणिक संस्थाएं चालू कर सकते हैं, शैक्षणिक संस्था चला सकते हैं, प्रबंधन इत्यादि, और उनको वित्तीय सहायता भी दी जाएगी। तो ये दोनों आर्टिकल आपके किसके हैं, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार के हैं।
ठीक है। <coughs> अब बात करते हैं आपके सामान्य विज्ञान की, है ना। विज्ञान के बारे में आपको समझना चाहिए। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पादप कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति किसको कहते हैं? कोशिका भित्ति कहते हैं सेल वॉल को। किसको? सेल वॉल को। और सेल वॉल जो होती है वो केवल और केवल किसमें होती है आपकी? वो केवल और केवल आपकी मिलती है पादपों में, प्लांट्स में आपकी वो मिलती है। आपने इस तरह के डायग्राम्स बनाए होंगे, देखे भी, है ना, इस तरह के डायग्राम्स बनाए होंगे, देखे होंगे। तो जो सबसे आउटर लेयर होती है, ये आपने देखा यहाँ पर, ये जो सबसे आउटर लेयर है, ये वाली बाहर वाली, इसको कहते हैं क्या आपकी सेल वॉल कहते हैं। और ये जो सेल वॉल होती है ये किससे मिलकर बनी होती है? सेलुलोज से। सेलुलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है और ऐसा ऐसा कार्बोहाइड्रेट होता है, पॉली कार्बोहाइड्रेट होता है। कैसा? पॉली कार्बोहाइड्रेट, पॉली कार्बोहाइड्रेट होता है। और विश्व में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला क्या है? ये सबसे ज्यादा पाया जाने वाला आपका कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। ये आपकी सेल वॉल जो होती है, कोशिका भित्ति, सेलुलोज से मिलकर बनी होती है। एक चीज आपको फन फैक्ट बता देता हूँ कि जो आपके पैड्स होते हैं, सैनिटरी पैड्स होते हैं, महिलाएं जो मतलब प्रयोग करती हैं मेंसेस के टाइम पे, मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे, इसको माहवारी, मासिक धर्म, आप कुछ भी कह सकते हैं। उस समय जो आप पैड्स यूज करते हैं, उन पैड्स में जो अवशोषण करने के लिए पदार्थ बनाया जाता है, जो अंदर जेल जैसी फॉर्म में रहता है, वो पूरा क्या रहता है आपका जेल मतलब बन जाता है आपका, मतलब ब्लीडिंग वगैरह होती है उससे मिलकर जेल वगैरह बन जाता है। तो वो जो अंदर का मामला पूरा बना होता है वो सेलुलोज का ही बना होता है। उसी वजह से क्या रहता है आपका ब्लीडिंग होती है तो वो सोख लेता है और सब चीजें हो जाती है। ठीक है, बात समझ में आई। अगला प्रश्न है हमारा, कोहरा, बादल, कुहासा डैश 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 के उदाहरण है। तो आपको डायरेक्ट याद रखना है एरोसोल के उदाहरण, ठीक है, एरोसोल के उदाहरण। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ जनित रोग नहीं है? है ना, प्रोटोजोआ रोग जनित नहीं है, यानी कि प्रोटोजोआ की वजह से होता है। देखो मलेरिया है, इसका आपको पता होगा, है ना, प्लाज्मोडियम नाम का एक प्रोटोजोआ होता है, उसी की वजह से मलेरिया फैलता है। पेचिस भी आपका प्रोटोजोआ की वजह से फैलता है, अमीबियासिस भी आपका प्रोटोजोआ की वजह से फैलता है, है ना, एंटामीबा हिस्टोलिटिका की वजह से। पर जो पोलियो होता है आपका, पोलियो आपका एक वायरल डिजीज है, यानी कि विषाणु जनित रोग है। तो यही आपका उत्तर हो जाएगा पोलियो। क्या? पोलियो आप प्रोटोजोआ जनित रोग है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऊर्जा की आवश्यकता के लिए केवल ग्लूकोज का उपयोग होता है, है ना। देखो क्या रहता है कि जब हम लोग भोजन करते हैं तो भोजन का जो क्षरण होता है, टूटता है जो भोजन, है ना, वो आपका ग्लूकोज में टूटता है और जितने ग्लूकोज की हमको आवश्यकता होती है उतना बॉडी में यूज हो जाता है। बाकी का ग्लूकोज यकृत द्वारा यानी कि लिवर द्वारा स्टोर कर लिया जाता है, संचय कर लिया जाता है ग्लाइकोजन की फॉर्म में। किसमें? ग्लाइकोजन की फॉर्म में।
और <coughs> जब हमको आ, कई बार ऐसा होता है हम भोजन नहीं कर पा रहे हैं, हमको एनर्जी की ज़रूरत है, तो ये ग्लाइकोजन को दोबारा से ग्लूकोज में तोड़कर एनर्जी के रूप में प्रयोग कर लिया जाता है। किसके द्वारा? आपके लीवर के द्वारा। तो ये चीज आपको ध्यान रखना। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी की वजह से क्या होता है? आपके गले, आपने देखा होगा एक रोग होता है, ऐसे गला फूल जाता है, जिसको गोइटर कहते हैं। ठीक है, क्या कहा जाता है? घेंगा रोग कहा जाता है। अभी तो इसके एड्स नहीं चलते हैं, हम लोग बचपन में नेशनल टेलीविजन देखते थे तो उस पर बड़ा चलता था, गले ऐसा फूला रहता है। अब तो देखने में कम आता है क्योंकि नमक जो हो गया है वो आयोडीन नमक सब मतलब यूज होने लगे हैं। तो आयोडीन की कमी की वजह से घेंगा नामक रोग हो जाता है। बात समझ में आई? अब हम बढ़ते हैं अपने किसकी तरफ, आपके करंट अफेयर की तरफ बढ़ते हैं। इसको देखते हैं एक बार। हमारा पहला जो प्रश्न है वो है कि भारतीय प्रेस परिषद पीसीआई का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ज़्यादा टाइम नहीं यूज करेंगे, फैक्चुअल है तो आप देखते जाइए, मैं आपको जवाब इसमें देता जाऊंगा, जहां एक्सप्लेनेशन की नीड होगी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे दूंगा। तो भारतीय प्रेस परिषद पीसीआई का अध्यक्ष चुना गया है रंजना प्रकाश देसाई को। किसको? रंजना प्रसाद देसाई को चुना गया है। अगला प्रश्न है हमारा, आरती प्रभाकर को किस देश के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, किसे हाल ही में महाराष्ट्र के एच एस एन सी है ना, H N S H S sorry H S N C university द्वारा मानद डॉक्टर ऑफ लिटरेचर से सम्मानित किया गया? तो रतन टाटा जी को ये उपाधि दी गई। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र का अवर महासचिव नियुक्त किया गया है? तो रबाब फातिमा को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र का क्या चुना गया है आपका? अवर महासचिव चुना गया है। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा देश अनिवार्य मृत्युदंड समाप्त करने पर सहमत हुआ है? यानी कि जरूरी नहीं है कि भाई कोई व्यक्ति अपराध करे तो उसको मारना ही मारना है, उसको मृत्युदंड ही देना है, ये जरूरी नहीं है। तो ऐसा कौन सा देश है आपका? मलेशिया एक ऐसा देश है जो इस बात पे सहमत हुआ है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की पहली महिला, पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट, सॉरी वो पहले की जगह महिला दिखाई दे रहा है, भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट किस शहर में स्थापित की जाएगी? <coughs> एक सेकंड, थोड़ा <coughs> पानी पी लेता हूँ। <coughs> जी। भारत की पहली महिला डिस्प्ले आ, महिला बोल रहे पता नहीं भाई क्या हो रहा है, महिला महिला निकल रहा है दिमाग से। आप पूरा पूरा दिन हो जाता है काम करते करते, उसके बाद मतलब क्लासेस लेनी होती है तो दिमाग थोड़ा सा डाउन हो जाता है, क्षमा प्रार्थी हूँ। भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा क्या? हैदराबाद। कहाँ पे? हैदराबाद में। अगला प्रश्न है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेक्षण दिवस आपका 16 जून को मनाया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, फ्रांस की प्रमुख ऊर्जा कंपनी टोटल एनर्जीज अडानी समूह के हरित हाइड्रोजन उद्यम में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करेगी? है ना, गौतम अडानी जो हैं उनका एक, एक ग्रुप है हरित हाइड्रोजन, है ना, ग्रीन हाइड्रोजन उद्यम के नाम से, तो उसमें फ्रांस की जो प्रमुख ऊर्जा कंपनी टोटल एनर्जीज है वो कितने प्रतिशत हिस्सेदारी ग्रहण करेगी? 25% हिस्सेदारी वह आ, मतलब ग्रहण करेगी। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस देश की सरकार ने कोविड महामारी के चलते भारतीयों पर लगाए सख्त वीजा प्रतिबंधों को हटाने का फैसला किया है? तो चीन ने भारतीयों पर लगाए जो सख्त वीजा प्रतिबंध हैं उनको हटाने का फैसला लिया है। और करंट अफेयर का आखिरी प्रश्न है, विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? यानी कि बूढ़ों के साथ में जो दुर्व्यवहार होता है उसके संबंध में जागरूकता को लेकर वैश्विक स्तर पर एक दिन डिसाइड किया गया है, वह दिन है आपका 15 जून। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्या ध्यान रखना है। ओके, अगला प्रश्न है हमारा, यहाँ पर ये जनरल अवेयरनेस है, स्टैटिक जीके है, इसको आपको ध्यान रखना है। इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो पूर्वी रेलवे आपका कोलकाता, पूर्वी तटीय रेलवे भुवनेश्वर, दक्षिण पूर्व रेलवे आपका आपका क्या है इसमें गोरखपुर दिया हुआ है, ठीक है। तो दक्षिण पूर्व रेलवे जो आपका गोरखपुर है ये गलत है, पूर्व मध्य रेलवे आपका हाजीपुर सही है, दक्षिण पूर्व रेलवे आपका गोरखपुर ना होकर क्या होगा? कोलकाता होगा। क्या होगा दोस्तों? कोलकाता होगा, ये आपको ध्यान रखना है, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रीय संवेदन सुदूर एन, यहाँ पे लिख लेते हैं एन आर एस सी, है ना, national remote national national remote sensing centre sensing centre centre राष्ट्रीय संवेदन सुदूर केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये है आपका कहाँ पर स्थित है? आपके हैदराबाद में ये स्थित है। कहाँ पर? हैदराबाद में स्थित है। अगला है बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो आप आराम से बता देंगे बांग्लादेश की मुद्रा क्या है, आपकी टका है, टका। ठीक है, अगला प्रश्न है, लोक नृत्य का एक रूप बिहू, तो बिहू का नाम याद आते ही क्या याद आएगा आपको? असम याद आएगा। असम में बिहू नामक लोक नृत्य मनाया जाता है, ठीक है।
अगला प्रश्न है हमारा, विशाख दत्त प्राचीन रचित नाटक मुद्रा राक्षस का विषय किस पर आधारित है? यानी कि विशाख दत्त ने जो आपकी पुस्तक लिखी है मुद्रा राक्षस, वह किससे संबंधित है? तो प्राचीन हिंदू जनश्रुति के देव और दानवों के बीच विवाद पर नहीं, एक आर्य राजकुमार और आदिवासी महिला की प्रेम कथा पर नहीं, दो अनार्य जातियों के बीच शक्तियों के संघर्ष की कथा पर नहीं, चंद्रगुप्त के काल में दरबार के षड्यंत्रों पर मुद्रा राक्षस को लिखा गया है। ये बात आपको ध्यान रखना ठीक है। तो अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ है ना, सार्क की स्थापना कब हुई थी? देखो यहाँ पर जो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ है, इसको दक्षेस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दक्षेस। ये इसी का शॉर्ट फॉर्म है। और सार्क भी कहते हैं, सार्क इंग्लिश में कहते हैं। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? सार्क का फुल फॉर्म है आपका South Asian Association Association for Regional Cooperation, for Regional Cooperation, for Regional Cooperation. ये नाम है आपका किसका? सार्क का। और स्थापना की बात करें तो स्थापना हुई थी आपकी 1985 में ढाका बांग्लादेश में। और वर्तमान में अगर हेडक्वार्टर की बात की जाए तो वर्तमान में हेडक्वार्टर है आपका काठमांडू नेपाल में। कहाँ पे? काठमांडू नेपाल में। तो स्थापना कब हुई थी आपकी? 1985 में। ये तो रही फुल फॉर्म की बात। यदि अब बात की जाए कि भाई कुल कितने देश हैं, कितने, कुल कितने देश हैं, तो कुल 8 देश इसमें हैं। अगर उनको आपको याद रखना है तो आप ऐसे याद रख दो, ए बी अब एम एन पी एस। क्या रखेंगे? M N P S. तो पहले ऊपर वाले ए बी बी का मतलब देख लेते हैं। तो पहले ए बी बी का मतलब क्या हो जाएगा? ए का मतलब हो जाएगा अफगानिस्तान। क्या हो जाएगा दोस्तों? अफगानिस्तान हो जाएगा। दूसरे का हो जाएगा आपका भूटान। क्या हो जाएगा? भूटान। तीसरे बी का हो जाएगा बांग्लादेश, बांग्लादेश। ठीक है। चौथे बी का हो जाएगा आपका भारत। ओके। अब इन एम एन पी एस का देख लेते हैं। इस एम का हो जाएगा आपका मालदीव, मालदीव। एन से हो जाएगा आपका नेपाल, ठीक है। पी से हो जाएगा आपका पाकिस्तान और एस से हो जाएगा आपका श्रीलंका। तो ये 8 देश कुल मिलाकर क्या बनाते हैं? आपका दक्षेस बनाते हैं, सार्क बनाते हैं। तो ये बात आपको याद रखना। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा, गोल्डन लैंड निम्नलिखित में किस देश का एक लोकप्रिय उपनाम है? तो गोल्डन लैंड किसको कहा जाता है आपको? म्यांमार को गोल्डन लैंड कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, ये मैंने अभी क्वेश्चन आपको करा दिए थे, बाद में क्या हुआ, यही तो प्रॉब्लम्स होती हैं टेक्निकल प्रॉब्लम, तो बाद में क्या हुआ कि 3-4 क्वेश्चनों में आवाज़ चली गई, तो मैंने सोचा पहले डाल दूं, पर अब नहीं आ रहा, आप लोग पढ़ रहे हो। तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि NDA, national defence academy, national defence academy आपका खड़कवासला में है, खड़कवासला पुणे, और पुणे कहाँ पर है आपका? महाराष्ट्र में। ठीक है, ट्वेल्थ के बाद मतलब लोग जाते हैं तो सब चीज़ें आपकी रहती हैं, ये सब बात। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, आ, इंडिया इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? तो इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक आपके हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा, नंदी पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित हैं? तो नंदी पहाड़ियाँ आपकी राजस्थान में स्थित है। ठीक है, हिंदी की क्लास भी अभी डालूंगा मैं, अभी इस क्लास को अपलोड कर दूंगा अभी जल्दी, और उसके बाद हिंदी की क्लास आप तक पहुंचेगी। तो हो सकता है आज देर भी हो जाए, परंतु आज हिंदी दिवस है, आज जरूर आपके पास हिंदी क्लास पहुंचेगी। तो इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।